पीली भीट की तेहसील अमरिया के उदेपुर माफी गाउं में एक मजार की 5 फीट की दिवार गिरने से 5 बच्चे दब गए आनन पानन में बच्चों के मलबे से बाहर निकाला किया जिसमें 4 साल की बच्ची की मौके पर ही मौत हो गई वहीं 4 बच्चे घायल हो गए इस घटना से छेतर में आफ्रा तफ्री मच गई घायल बच्चों को उप्चार के लिए जिलास्पताल में भरती करवाया किया है बताया जा रहा है कि महौला कुरैशी में मजार के पास बच्चे खेल रहे थे अचानक मजार की 5 फिट की दिवार बच्चों के उपर गिर गई जिसमें रिजायू दीन की 4 साल की बच्ची वफी की दब कर मौत हो गई वह गुलसिता नामक बच्ची के पैर 3 जगा से चूट गया बाकि बच्चों के भी काफी चोटे आई है सूचना पर छेत्रीय पुलिस के अधिकारी वराजसब चीम के अधिकारियों ने मौके पर पहुंच कर जायजा लिया तता घायल बच्चों को उप्चार के लिए जिला स्पताल में भेज दिया गया है हादसे में मौके बच्ची का परिवार वालों ने पोस्ट मार्टम नहीं करवाया और शव को दफ ना दिया है गाव में हुई वारदात से मातम चाके आ है कैसे घटना घटी पीर का दिंदा ना फाता औरे जुमान आज चोड़े चोड़े बच्चे सब मोंच गे वहां एक लड़की जवान थी वो पाता दिला रही थी वचानक से हाथ सब्वाज दीवार गिरी ये बच्चे दब गी नीचे देश्चे की देट भी हो गई कितने लोग घाय लोग है इसमें चोड़े बच्चे किसी कम चोड़ लगी है एक तो इंतिकाल और खातम होगी एक का सर पढ़ा बेटेगा इसी के बरावर गता उसके बारा ठांक याए एक जवान nड़की जिसकी टांग टूटी तीन जगा से बतारें टांग तूटी उसकी और छोड़े जोड़े बच्चों किसी पैर में चोड़ लगी है किसी सर में लगी है कि पीर का दिन था शाम का वक्त था लोग फातर दिलवाने गए बच्चे बाट रहते वहां पर नियाज तो देखा तो बच्चे जब चारपाल बच्चे खट लिए आया है और एक मिर्टक को सुफर देखा कर लिया वाकि चार बच्चे घाया लिए